सपसांसद आजम खान के खिलाफ एक्षन में योगी सरकार कोट के आदेश के बाद गेट तोड़ने की कार्रयवाही तेज वहीं नोटिस हुआ जारी 30 दिन का समय दिया गया आजम खान के घर पर भी लगा नोटिस वहीं चनपद रामपूर के सपसांसद आजम खान के घर पर चस्पा किया नोटिस उत्तरप्रदेश सर्वजनिक भूर ग्राहित अधिनियम 1972 की धारा पांच की उपधारा एक किया दिन आदेश का नोटिस चस्पा किया गया है जिला जच कोट ने जोहर उनिवस्टी के गेट को तोड़ने का SDM कोट का आदेश बरकरार रखते हुए आजम खां की याच का खारिज कर दी थी पहले SDM कोट ने जोहर उनिवस्टी का गेट तोड़ने का आदेश दिया था पंधरा दिन का समय दिया था पी डबलूडी की रोड़ पर जोहर उनिवस्टी का गेट लगा देने का मामला था अ अब नोटिस में आदेश के 30 दिन के अंदर कबजा खाली करने को कहा गया है।